कभी परिक्षा कैंसिल होती, कभी आयोग न कारे, कभी वेकेंसी आई जरासी लाखों पाउं पसारे। आन्द्र कोकेंद्र ने सहायता दी है धन की और कारण इसका कुछ और न था। जीवन का सार बताने को, सफलता का अद्वार दिखाने को, केशब ने ये समझाया था, परिराम के आगे कर्म चुनो। जूर्गी है इस समय माउ में, और हमारे साथ हैं माउ जनपत की उभरती हुई कवित्री, त्विंकल दूबे, जी हाँ, इनकी कुछ कविताये हैं, जो आज कल सोशल मेडिया पर ये वाइरल हो गई है, सबसे पहले तो माउ तक नीज में आपका स्वागत है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मुझे ये मौका दिया, मुझे इस लायक समझा, तो मैं किसकी आभारी हूँ। मुझे लगता है कि अगर आप लिखती है, तो इतना बेहतर, मुझे लगता है कि अगर कोई लेखत बेरुजगार हो और उपर से वो कुछ लिखना जानता हो, तो मुझे लगता है कि वो बेहतर लिखेगा, तो आपने अगर कुछ लिखा है, तो चलो सुने। जी मैंने लिखा है नाथू लाल ने बियड करके कितने छापे मारे मास दुमास परीक्षा दी मिरुध्यम रहे बिचारे कैसे कैसे वो लाइन फिर शुरू करी ए तो नाठू लाल ने बिएट करके कितने च्छापे मारे, मास दुमास परीक्षा दी, मिरुध्यम रहे बिचारे, पिता के सरपे भार हुए है, जन दृष्टी में बेकार हुए है, निर्मूल निराधार हुए है, क्यूंकि परिक्षा कैंसिल होती कभी आयोग नकारे कभी वैकेंसी आए जरासी लाखों पाऊं पसारे ने रहे कामना धन व्यभाव की सर्पर असंग के उधार हुए हैं सत्ता में जो कभी ना आए ऐसी अशक्त सरकार हुए हैं विवायोग भी हो न पाए 28 सब की बार हुए हैं विवाह योग भी हो ना पाए 28 सबकी बार हुए हैं और घर भर है मायूस फिक्र में प्रफुलित रिष्टेदार हुए हैं फिर भी बड़े काम के निकले चुनावों का आधार हुए हैं हर अवसर पर जट से फिसले क्योंकि बेरुज़गार हुए हैं यह कभीता में कभ से जिल्चफी लिया आपने लिखना कभ से शुरू किया तब मुझे पता चला कि मेरी इधर भी कुछ थोड़ी बहुत प्रतिवा है मुझ में तो मैंने लिखना शुरू किया और मैं इसी फिल कभी अभी क्या कर रही है अभी मैं लेखन में पूरी तरह से समर्पिथ हूं और आगे वी our करियर में बनाओ Willi क्या ने지는 कोसें जुआ तो किसी से हेल्फ रिलेती है या खुद अपना लेती हैं अपने लिखती हैं मैं सबकुछ सारी लाइने मेरी होती है और फिरगाती हैं और भी कोई मुद्रा जिस पे आपने लाइने लिखी हो अच्छे से अपको उस कभिता याद हो जी मैंने सरकारी शिक्षकों का जो ऑनलाइन हाजिरी थी उस पे लिखा बजट आया है उस पे लिखा तो बजट पे आपको सुनाईए क्योंकि बजट जो आया है वो समझ में आया आया अब कि गीत साथ लोगों को समझ में आये गी और गीत के माध्यम से पता चलेगा कि कि देरे रहेंगी स्थाई जंधन खातों के प्रयोक से सरकार की बचत हो पाई और अभी तो बहुत सारी स्कीमे मैंने इसमें डिसकस की हैं पर अंत में बताते हैं कि सुनो सज्जनों पुना बड़ी है आई विशमता भारी अमीर और संपन हुए है और गरीब जनता तो साफे से बढ़ गई है बड़ी दूरी बिहार आंद्र को केंद्र ने सहायता दी है धन की और कारण इसका कुछ और न था थी मजबूरी गटभंधन की और आयात बढ़ गए जिससे होगा अन्य देशों को मुनाफा और मध्यम दर्बर को ठेंगा दिखार सरकार में रस्ता नापा तो कुल मिलाकर बजट इस बार आया नहीं है अच्छा यही बात है बोल रहा अब देश का बच्चा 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 जैसे आपने बताया कि तयारी की आपने आपको सफलता नहीं मिली अपने जैसा खुद बताया कि आपके साथ ऐसा इसा इंसीडेंट को आप डि कि अपनी लाइन को भूल जाते हैं उनके लिए क्या कहना शाहिए आप देखिए इंडिया में हजारों बच्चे हैं जो हर साल सुसाइड कमिट करते हैं इसके कई कारण होते हैं पीर प्रेशर पैरेंटल एक्सपेक्टेशन्स पावर्टी अनिम्प्लोइमेंट कई रीजन् नहीं कर रहे होते हम जो काम करते हैं उसने हमारा पैशन की कमी होती है तो इसी लिए गीता में कहा गया है जीवन का सार बताने को सफलता का अद्वार डिखाने को केशव ने यह समझाया था परिदाम के आगे कर्म चुनो लेकिन उससे वी ぜ़रूरी मर्म सुनो कर्म करो सहर नहीं विमर्ष करो सोचो जो प्राप्थ हुआ अपसर है सबको तो नहीं यह मैस्तर है जो उभार सके अपनी प्रतिभा अभिव्यक्त कर सके आत्मुविधा उस यात्रा में मनुरंजन है कौशल का ज्यान का सर्जन है यदि सफर में हो उत्सार नहीं वो जाए भले ही हम विज अग्रिम दिशों को जीने का गुर आयेगा नहीं एक सही किसी लक्ष मात्र की अभिलाशा है नहीं यात्रा की परिभाशा अपितू मार्ग में जो प्रदर्शन हो जिस विदीकार संपादन हो प्रतिभा विवेक का स्पंदन हो करता है व्यक्ति को सुदृर वही है जीवन तो मेरा यही मेसेज है आशकल के सभी वच्चों को जो सुसाइट कमिट करना चाहते हैं या इसके बारे में थोड़ा भी सोच रहे होते हैं क्या लगा आपको अपने उपियस दियारी बताया और आब तो भाइक भाले में अब्यारी सरकारी करती है और भाइ मेरा करें एकाडमी में प्रैक्ट्रिस कर रहा है मम्मी तो कभी-कभी कहती है पापा मेरे बहुत सपोर्ट करते हैं पापा कुछ नहीं प्रेसर है तुम्हें यही चाहिए तो मेरी मम्मी में सप्रत्तर करो क्यों से रोजीろोटी नहीं याव एक पल के लिए नहीं चाहिए लेकिन सभी बच्चों को कहना चाहूंगी guy उसी शेत्र में आगे बढ़े गापा न पन Kr 에 सिभा हो सच में तब ही तो आप बहुत जादा आगे जाएंगे मेरी इस बात पर विश्वास करिए आप बहुत जादा आगे बढ़ेंगे और आप जीवन में खुछ भी रहेंगे संतुष्ट भी रहेंगे और संतुष्टी से बड़ा कोई धन नहीं तो यह थी जनपत की बिटिया ट्विंकल दूबे जिनकी कविताओं को आपने सुना ये यूपियस्सी की तैयारी की वहाँ पर उनको सफलता नहीं मिली ये कुछ दिनों तक डिप्रेशन में रही उसके बाद इनोंने वापसी की और इनके अंदर जो एक हुनर था ये लिख सक किसी कविता को लिखना इतना आसान नहीं होता क्योंकि बहुत सारे सब दिकठा करने पड़ते हैं और तब जाके कविता तयार होती है और उन्होंने बताया कि अब इसी छेत्र में ये मेहनत कर रही है और ये बता भी रही है कि मेहनत इस तरह से कर रही है कि एक दिन ये मेहन लोग उनकी कट्रिश ओरू सके उसला मिल सके वाटे नांब। और सबी जो लोग अच्छ करूना चाहते चाहते हैं मैं माउतकनीट मौ सब्सक्राइब शुर्च